Hello students, जैसा हमने पिछले लेक्चर के अंदर स्टडी किया, एक तो एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर स्पेक्ट्रोस्कोपी का इंट्रोडक्शन और Thomson model and Rutherford model. तो रदरफोर्ड मॉडल्स की ड्रॉबैक्स के कारण बोर्स एटॉमिक मॉडल आगे आया। बोर्स ने 3 postulates एटॉमिक थ्योरी के जो 3 postulates हैं वो डिफाइन किए, वो हम इस लेक्चर में जानेंगे और साथ में हम स्टडी करेंगे Bohr's theory of hydrogen atom क्या है। तो स्टार्टिंग करते हैं हम बोर्स एटॉमिक थ्योरी। हमने रदरफोर्ड एटॉमिक थ्योरी तो पहले स्टडी कर लिया और उसके ड्रॉबैक्स और डिफिकल्टीज को, लिमिटेशंस को दूर करने के लिए बोर्स एटॉमिक थ्योरी उसके बाद डिफाइन किया गया। ठीक है, तो बोर्स एटॉमिक थ्योरी क्या है? बोहर ने सबसे पहले एक सिंपलेस्ट केस कंसीडर किया हाइड्रोजन एटम का। हाइड्रोजन एटम का सबसे सिंपल कंसीडर किया, जिसके अंदर रदरफोर्ड ने तो ये बताया था कि एक पॉजिटिवली चार्ज्ड न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है, इतना बताया। लेकिन बोहर ने क्या कहा कि वो जो पॉजिटिवली इलेक्ट्रॉन है, पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस के अराउंड जो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है वो सर्कुलर ऑर्बिट के अंदर रिवॉल्व करता है। ठीक है, तो अब एक बात और नोट करने वाली यहाँ पे ये थी कि जो कोई भी अगर एटम है, आयोनाइज्ड एटम है, तो वो हाइड्रोजन एटम की तरह बिहेव कर सकता है, वो हाइड्रोजन एटम की तरह हो सकता है। किस टाइप से कि मान लीजिए कोई और, एक तो हाइड्रोजन एटम ही होता है, हाइड्रोजन एटम जिसके अंदर ओनली पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस है, जिसके अराउंड इलेक्ट्रॉन है, वो किसी सर्कुलर ऑर्बिट के अंदर मूव कर रहा है इलेक्ट्रॉन, मान लेते हैं। तो ये हाइड्रोजन का केस है सबसे सिंपल। अगर कोई भी और केस लेना चाहो, कोई और एटम जो कि अपने इलेक्ट्रॉन्स को लॉस कर सके, जैसे हाइड्रोजन के बाद हीलियम आता है, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron. तो अब हाइड्रोजन और हीलियम, हीलियम के अंदर क्या होते हैं, 2 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अगर 2 इलेक्ट्रॉन में से हीलियम अपना 1 इलेक्ट्रॉन लॉस कर दे, अगर 1 इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद उसके पास क्या बचेगा, ओनली 1 इलेक्ट्रॉन बचेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि वो 1 इलेक्ट्रॉन उस सर्कुलर ऑर्बिट के अंदर रिवॉल्व करेगा। एक और एक इलेक्ट्रॉन अगर गया है तो उसकी जगह कुछ पॉजिटिव बचा, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव गया तो उसकी जगह कुछ पॉजिटिव बचा और वो पॉजिटिव चार्ज उसके न्यूक्लियस के अंदर एग्जिस्ट करेगा। ये बोर की एक अजम्पशन थी, ठीक है, जिसके अंदर अगर हीलियम मान के हीलियम का केस लेते हैं हम, तो हीलियम के अंदर एक इलेक्ट्रॉन तो बच गया, हीलियम पॉजिटिव, 1 पॉजिटिव का केस है, H positive, तो उसके न्यूक्लियस के अंदर 2 पॉजिटिव चार्ज होगा। तो आप इसको कह सकते हो कि हीलियम पॉजिटिव के अंदर इलेक्ट्रॉन है वो रिवॉल्व करता है अराउंड the nucleus, और न्यूक्लियस के अंदर कंसिस्ट होती है 2 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। आप कह सकते हो 2 units of positive electricity कह सकते हो आप, 2 यूनिट्स ऑफ पॉजिटिव इलेक्ट्रिसिटी।
तो ये 2 यूनिट्स कैसे आए? एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, एक पहले था और एक उसके बाद आ गया। हीलियम लिथियम का केस कंसीडर कीजिए, लिथियम, तो लिथियम के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? 3 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अगर लिथियम 2 इलेक्ट्रॉन्स लूज कर देता है, यानी कि Li 2 electrons उसने लूज कर दिए, टोटल उसके अंदर 3 इलेक्ट्रॉन्स, 2 लूज कर दिए, एक इलेक्ट्रॉन बच गया जो रिवॉल्व कर रहा है न्यूक्लियस के अराउंड, ये न्यूक्लियस है। एक उसके अंदर पॉजिटिव चार्ज पहले था, न्यूक्लियस के ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज पहले है, 2 उसने लूज कर दिए तो 2 वो पॉजिटिव चार्ज आ गए, यानी कि न्यूक्लियस के अंदर 3 यूनिट्स ऑफ पॉजिटिव इलेक्ट्रिसिटी हम कह सकते हैं। इसी टाइप से लिथियम, अब ये 3 इलेक्ट्रॉन्स के लिए हो गया। अगर Z electrons है किसी भी एटम के अंदर, कोई एटम है जिसके अंदर Z electrons का सिस्टम है, टोटल Z electrons उसके अराउंड रिवॉल्व कर रहे हैं, तो उसमें अगर वो Z minus one electrons, अगर Z minus one electron lose कर देता है वो एटम जिसके अंदर टोटल Z electrons है, तो उसके अंदर बचे कितने इलेक्ट्रॉन? 1 इलेक्ट्रॉन, और वो उस न्यूक्लियस के अराउंड रिवॉल्व करेगा, और उसके न्यूक्लियस के अंदर कितनी पॉजिटिव इलेक्ट्रिसिटी बचेगी, कितने यूनिट्स बचेगा? अगर 2 इलेक्ट्रॉन्स थे, हीलियम के अंदर 2 इलेक्ट्रॉन्स थे, तो उसके अंदर 2 यूनिट्स बचे इलेक्ट्रिसिटी के। लिथियम के अंदर 3 इलेक्ट्रॉन्स थे, जिसने 2 लूज करने के बाद उसके अंदर कितनी बची? 3, यानी कि उसमें कितनी बचेगी? Z units of positive electricity. हम Z units है जो पॉजिटिव चार्ज है वो उस न्यूक्लियस के अंदर Z units बचेगा, ठीक है, क्योंकि उसको पूरे एटम को एक न्यूट्रल लेना है, तो इसीलिए उसने जितने लूज किए उतने उस न्यूक्लियस के अंदर वो पॉजिटिव इलेक्ट्रिसिटी के अंदर फॉर्म में स्टोर हो गए। तो ये जो हर एक एटम है, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, ये एक हाइड्रोजन एटम की तरह बिहेव कर रहे हैं। हीलियम भी, लिथियम भी, इसी तरह बोरोन भी, ठीक है, बेरिलियम भी। तो जो इलेक्ट्रॉन्स लूज करेंगे, जितने इलेक्ट्रॉन्स है उसमें से एक कम इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे तो एक बचेगा ऑर्बिट के अंदर, बाकी जितने होंगे टोटल होंगे वो उसके अंदर पॉजिटिवली इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में कह सकते हो आप। तो ये अजम्पशन थी Bohr atomic theory की। अब बोर के 3 पोस्टुलेट्स, इंपॉर्टेंट पोस्टुलेट्स हैं, वो स्टडी करते हैं। पहला पोस्टुलेट क्या कहता है, जो बोर का फर्स्ट पोस्टुलेट है, फर्स्ट पोस्टुलेट के अकॉर्डिंग ये है कि अगर कोई भी एटम है, कोई भी एटम है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन है, तो वो इलेक्ट्रॉन उस पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस के अराउंड रिवॉल्व करेंगे। कुछ ऐसे डेफिनेट पर्टिकुलर ऑर्बिट्स हैं उन्हीं के अंदर रिवॉल्व करेंगे, डेफिनेट पर्टिकुलर ऑर्बिट्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करेंगे उस पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस के अराउंड, और उन ऑर्बिट्स को उसने नाम दिया स्टेशनरी ऑर्बिट्स का। स्टेशनरी ऑर्बिट्स, सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व करेंगे इलेक्ट्रॉन, ओनली सर्कुलर ऑर्बिट। कुछ ही ऐसे डेफिनेट सर्कुलर ऑर्बिट्स होंगे जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस के अराउंड रिवॉल्व करेंगे, और वो जो रिवॉल्व करेंगे कोई भी इलेक्ट्रॉन है वो पॉजिटिवली चार्ज किसी डेफिनेट ऑर्बिट के अंदर रिवॉल्व कर रहा है, उस डेफिनेट ऑर्बिट को स्टेशनरी ऑर्बिट कहा। और उस इलेक्ट्रॉन की जो एंगुलर मोमेंटम है एल, एंगुलर मोमेंटम को L से लिखते हैं, तो उस ऑर्बिट की जो एंगुलर मोमेंटम L है वो इंटीग्रल मल्टीपल होता है h/2 पाई के। H क्या है? Planck's constant. तो इंटीग्रल मल्टीपल यानी कि n यहाँ पे एक क्वांटम नंबर है, क्वांटम नंबर कह सकते हो, तो जिसकी वैल्यू कैसी हो सकती है 1 2 3 इस तरह से। अगर वो फर्स्ट ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो n की वैल्यू 1, सेकंड ऑर्बिट के अंदर है तो n की वैल्यू 2। तो हम वहां से L की जो उसकी एंगुलर मोमेंटम है इलेक्ट्रॉन की वो कैलकुलेट कर सकते हैं इस फर्स्ट पोस्टुलेट की हेल्प से, ठीक है। तो इस पोस्टुलेट को कहा जाता है बोर्स स्टेशनरी कंडीशन। ये जो कंडीशन है ना L is equal to N into h upon 2 pi, तो h upon 2 पाई को कई बार ऐसे भी लिख देते हैं h cut की फॉर्म में, ठीक है, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। Stationary condition, Bohr stationary condition. Second postulate of Bohr's atomic theory. Second postulate के अकॉर्डिंग क्या है? फर्स्ट पोस्टुलेट तो क्या था, दोबारा एक बार रिवाइज करवा रहा हूं कि अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन है वो पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस के अराउंड रिवॉल्व करेगा, वो रिवॉल्व ओनली कुछ ही ऐसे डेफिनेट सर्कुलर ऑर्बिट्स के अंदर रिवॉल्व करेगा जिसको उसने स्टेशनरी ऑर्बिट्स का, और उस इलेक्ट्रॉन की जो एंगुलर मोमेंटम है वो इंटीग्रल मल्टीपल होती है h upon 2 पाई के, ठीक है। तो इंटीग्रल मल्टीपल n की वैल्यू है वो 1 2 3 इस तरह से लाई कर सकती है। Second postulates of Bohr's atomic theory वो क्या डिफाइन करता है? वो कहता है कि अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, कोई भी इलेक्ट्रॉन अगर रिवॉल्व कर रहा है किसी भी पर्टिकुलर डेफिनेट स्टेशनरी ऑर्बिट के अंदर, ठीक है, तो उसकी जो एनर्जी है वो कभी लॉस नहीं करता, अपनी एनर्जी कांस्टेंट उसकी फिक्स रहती है, एनर्जी फिक्स रहती है उस इलेक्ट्रॉन की, एनर्जी को लॉस नहीं करेगा, यानी कि वो एक प्रकार से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो एमिट नहीं करता कोई भी रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन। अगर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस के अराउंड, तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी वो एमिट नहीं करता। लेकिन जो हमने रदरफोर्ड के अंदर ये स्टडी किया था कि अकॉर्डिंग टू लॉरेंट्स जो कोई भी अगर electron around the nucleus revolve कर रहा है और उसका motion around the inside the nucleus है, यानी कि वो न्यूक्लियस की तरफ उसका मोशन है, तो वो एक स्पाइरल पाथ कवर करता है और वो न्यूक्लियस के अंदर लास्ट में फॉल हो जाता है। ये रदरफोर्ड की लिमिटेशन थी। लेकिन बोर्स ने इस लिमिटेशन को कॉन्ट्राडिक्शन बताते हुए ये कहा कि कोई भी अगर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो वो कोई भी किसी भी टाइप की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो एमिट नहीं करेगा, ठीक है। थर्ड पोस्टुलेट क्या कहता है? थर्ड पोस्टुलेट के अकॉर्डिंग, ये थर्ड पोस्टुलेट है, इसके अंदर एक आएगी बोर फ्रीक्वेंसी कंडीशन। जो सेकंड पोस्टुलेट है उसके बाद आता है थर्ड पोस्टुलेट, जिसमें ये कहता है कि वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन कब एमिट करेगा। पहला तो कह रहा है सेकंड पोस्टुलेट में तो ये कह रहा है कि वो अगर रिवॉल्व कर रहा है सर्कुलर ऑर्बिट के अंदर तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एमिट नहीं करता, तो वो करेगा कब, वो थर्ड पोस्टुलेट बताएगा। वो जब करेगा अगर इलेक्ट्रॉन किसी हायर एनर्जी स्टेट E2, कोई भी हायर एनर्जी स्टेट होती है किसी भी कोई भी इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन अलग अलग ऑर्बिट्स के अंदर मूव करता है, ठीक है। अगर मान लीजिए ये हायर ऑर्बिट है जिसकी एनर्जी E2 है, ठीक है, और ये वाला एनर्जी इसकी कम है जिसकी एनर्जी E1 मान लिया, तो वो हायर एनर्जी स्टेट ऑर्बिट से अगर वो ट्रांजिशन करता है किसी लोअर एनर्जी स्टेट ऑर्बिट के अंदर, यानी कि कोई हायर एनर्जी स्टेट है और कोई एक लोअर एनर्जी स्टेट है, हायर एनर्जी स्टेट से इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन करके आता है किसी लोअर एनर्जी स्टेट के अंदर, तब उससे जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस है, फोटॉन्स है, वो एमिट होते हैं, ठीक है, उस केस में होंगे ओनली। तो हम वो उस एनर्जी किस एनर्जी कब एमिट होगी, ट्रांजिशन कब होगी, ट्रांजिशन कब होगी, जब वो E2 minus E1 किसी हायर एनर्जी स्टेट और लोअर एनर्जी स्टेट के बीच का जो डिफरेंस है उतनी ही एनर्जी का वो h nu की जो फोटोन है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस है, वो एमिट करेगा। न्यू यहाँ पे क्या है, frequency, frequency of the emitted radio wave, emitted electromagnetic radiation. तो न्यू को हम लिख सकते हैं जैसे ओमेगा किसके इक्वल होता है, 2 पाई न्यू के इक्वल, तो न्यू की आप वैल्यू लिख सकते हैं ओमेगा बाई 2 पाई, यानी कि ओमेगा बाई 2 पाई, और h upon 2 पाई की फॉर्म हम लिख सकते हैं h cut, ठीक है। तो E2 minus E1 is equal to h cut omega या फिर h nu कह सकते हो आप। ये जो कंडीशन है इसको कहा जाता है Bohr's frequency condition, Bohr's frequency condition, ठीक है। अब बोर्स फ्रीक्वेंसी कंडीशन क्या है कि अगर किसी हायर एनर्जी स्टेट से लोअर एनर्जी स्टेट के अंदर इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन करता है तो वो उस एनर्जी E2 minus E1 उन दोनों अगर ऑर्बिट्स के बीच की एनर्जी है उतनी ही एनर्जी का है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को एमिट करेगा h nu। ये प्लैंक्स लॉ से हम लिख सकते हैं। तो ये बोर्स का थर्ड पोस्टुलेट था। अगर मान लीजिए किसी वो लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट के अंदर ट्रांजिशन करता है, E1 से E2 transition करता है, तो वो ट्रांजिशन कब होगी, अगर उसके बीच का जो डिफरेंस है, उन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है E2 minus E1, अगर E2 minus E1 energy का कोई फोटोन है, कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, उस इलेक्ट्रॉन के ऊपर फॉल कर रही है, E2 minus E1 energy की कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जिसकी एनर्जी किसके इक्वल है, उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की एनर्जी है E2 minus E1, उन हायर स्टेट और लोअर स्टेट के बीच की जो डिफरेंस है एनर्जी का उनके इक्वल है। तो अगर वो लोअर एनर्जी स्टेट वाले इलेक्ट्रॉन के ऊपर आकर फॉल कर रही है वो एनर्जी, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, तब वो lower energy state to higher energy state है इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन करेगा, ठीक है। तो हायर से अगर लोअर आ रहा है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन निकल रही है, हम ये कह रहे हैं। सीधी सी बात, इसका कंक्लूजन यही है कि अगर हायर एनर्जी स्टेट से lower energy state electron transition कर रहा है तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को एमिट कर रहा है। अगर वो लोअर एनर्जी स्टेट के अंदर पड़ा हुआ कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करके अगर कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एब्जॉर्ब करता है तो वो लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट के अंदर चला जाएगा, ठीक है। एब्जॉर्ब करेगा तो लोअर से हायर जाएगा, अगर से हायर से लोअर आ रहा है तो वो एनर्जी एमिट करेगा, ठीक है। एमिशन और एब्जॉर्प्शन इस टाइप से आप प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी की हेल्प से कह सकते हो। और ये बोर के तीन पोस्टुलेट थे, ठीक है। हम बोर के तीनों पोस्टुलेट, अब बोर का जो तीनों पोस्टुलेट थे जो हमने स्टडी किया था क्लासिकल मैकेनिक्स, अगर आपने पढ़ी होगी तो क्लासिकल मैकेनिक्स के अंदर केपलर्स क्लासिकल लॉज है, केपलर्स क्लासिकल लॉज है, या फिर एक वो भी है मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन लॉ या फिर मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी, ठीक है। तो ये दोनों को कॉन्ट्राडिक्शन करता है जो बोर के एटॉमिक थ्योरी है, बोर के तीनों पोस्टुलेट इनको कॉन्ट्राडिक्शन, कॉन्ट्राडिक्शन मतलब कि इनको गलत प्रूव करते हैं। किस तरह से कि मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी के अकॉर्डिंग ये होता है कि कोई भी अगर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को एमिट करेगा, क्योंकि उसका जो मोशन है वो अंडर होता है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के अंडर, ठीक है। तो मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी यही कहती है कि अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है न्यूक्लियस के अराउंड तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस एमिट करेगा, क्योंकि उसका मोशन है वो अंडर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है। बट जो सेकंड पोस्टुलेट हमने स्टडी किया जिसके अंदर हमारा बोर ने कहा कि कोई भी रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन around the nucleus किसी सर्कुलर ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एमिट नहीं करता। तो इसके मैक्सवेल जो रेडिएशन मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी है इसके अंदर एक कॉन्ट्राडिक्शन आ गई इस बोर सेकंड पोस्टुलेट के कारण। इसी टाइप से जो Kepler planetary motion, Kepler classical laws है, सॉरी केपलर क्लासिकल लॉज के अकॉर्डिंग क्या होता है कि कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऑर्बिट के अंदर मूव कर सकता है। केपलर क्लासिकल मैकेनिक्स के अकॉर्डिंग क्या था कि कोई भी इलेक्ट्रॉन है वो न्यूक्लियस के अराउंड किसी भी ऑर्बिट के अंदर मूव कर सकता है। बट जो हमने फर्स्ट पोस्टुलेट कहा कि ओनली कुछ ऐसे ऑर्बिट्स होते हैं स्टेशनरी ऑर्बिट्स जिसके अंदर ही ओनली इलेक्ट्रॉन है वो रिवॉल्व करेगा, किसी हर एक के अंदर नहीं करेगा। कुछ ही ऑर्बिट्स ऐसे होंगे जिनको स्टेशनरी ऑर्बिट्स का नाम दिया, फिक्स्ड ऑर्बिट्स, सर्कुलर ऑर्बिट्स, उनके अंदर ही इलेक्ट्रॉन का मोशन होगा बट हर एक के अंदर नहीं होगा। बट केपलर के अकॉर्डिंग क्या था कि जैसे प्लैनेट्स होते हैं वो सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं किसी भी ऑर्बिट के अंदर, तो उसी तरह से इलेक्ट्रॉन है वो किसी भी ऑर्बिट के अंदर रिवॉल्व करता है न्यूक्लियस के around. But first postulate of Bohr वो स्टेट करता है कि वो स्टेशनरी ऑर्बिट के अंदर मूव करेंगे। तो इस तरह से केपलर लॉ के अगेंस्ट भी जो बोर का फर्स्ट पोस्टुलेट है वो कॉन्ट्राडिक्शन पैदा करता है, ठीक है। तो ये थ्री पोस्टुलेट्स इस तरह से जो रदरफोर्ड की एक कौन सी ड्रॉबैक थी कि वो स्टेबल नहीं है, एटम स्टेबल नहीं था, वो एक ड्रॉबैक थी उसकी, लेकिन ये स्टेबिलिटी को डिफाइन कर देता है फर्स्ट पोस्टुलेट की हेल्प से कि वो स्टेशनरी ऑर्बिट के अंदर है, फिक्स्ड ऑर्बिट के अंदर है, वो एनर्जी को लूज नहीं करता दोनों की हेल्प से, फर्स्ट और सेकंड की हेल्प से। तो ये था बोर्स एटॉमिक थ्योरी। अब आता है आर्टिकल अपना Bohr's hydrogen Bohr's theory of hydrogen atom, ठीक है, वो स्टडी करते हैं क्या है। और next and last article of the lecture which is Bohr's atomic theory for hydrogen atom. मतलब Bohr's theory of hydrogen atom study करेंगे हम। इसके अंदर हमने कैलकुलेट करना है, एक डेरिवेशन है जिसके अंदर हम तीन पार्ट है, इसके थ्री पार्ट्स कैलकुलेट करेंगे। Bohr's theory of hydrogen atom, only hydrogen atom की स्टडी हम बोर की हेल्प से करने वाले हैं। जो बोर थ्री पोस्टुलेट हमने स्टडी किए थे अभी, उनकी हेल्प से थ्री केसेस हम जानेंगे। एक तो कोई भी हाइड्रोजन एटम है उसका ऑर्बिट का रेडियस, किसी भी इलेक्ट्रॉन के अंदर, कोई भी ऑर्बिट के अंदर अगर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो उस ऑर्बिट की रेडियस कितनी होगी और उस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कितनी होगी उस ऑर्बिट के अंदर। थर्ड पोर्शन होगा कि अगर वो इलेक्ट्रॉन किसी हायर एनर्जी स्टेट से लोअर एनर्जी स्टेट के अंदर ट्रांजिशन करता है तो कितनी Frequency एंड वेव नंबर की वो रेडिएशन को एमिट करेगा। थ्री केसेस हम स्टडी करेंगे। पहला केस जानते हैं रेडियस कैलकुलेट करने का। तो रेडियस कैलकुलेट करने के लिए हम मान के चलते हैं कोई हाइड्रोजन एटम जिसके अंदर पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस है जो प्रोटॉन की तरह काम करता है एक, और एक इलेक्ट्रॉन है जो रिवॉल्व कर रहा है किसी सर्कुलर फिक्स्ड ऑर्बिट के अंदर, जिस ऑर्बिट की रेडियस हम मान के चल रहे हैं आर, ठीक है। और ये पॉजिटिव चार्ज प्रोटॉन है जिसके ऊपर E plus का ई चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन पे माइनस का ई चार्ज होता है, हम जानते हैं। तो ये नेगेटिव ई और ये प्लस का ई, दोनों के बीच में फोर्सेस लगेंगी। कूलम्ब्स लॉ फोर्स हम कह सकते हैं, अगर दो चार्जेस पॉइंट चार्जेस हैं तो उनके कारण आपस में फोर्स ऑफ इंटरेक्शन होगी। फोर्स ऑफ इंटरेक्शन अट्रैक्टिव होगी या रिपल्सिव होगी, दोनों अपोजिट चार्जेस हैं तो अट्रैक्टिव होगी, यानी कि अगर ये प्लस पॉजिटिव चार्ज इसको अट्रैक्ट कर रहा है अपनी ओर, ठीक है। तो ये इन दोनों के बीच में फोर्स लग रही है, मान लेते हैं Fe, और इसकी वेलोसिटी इस ऑर्बिट के टेंजेंशियल हमने मान ली वेलोसिटी कंपोनेंट, ठीक है। किसी भी पॉइंट के ऊपर वेलोसिटी की डायरेक्शन उसके टेंजेंट पे होगी, तो इस पॉइंट पे हमने ये वेलोसिटी मान ली और इस इलेक्ट्रॉन का मास मान लिया हमने m, m is equal to mass of electron. तो इसमें हमने क्या कंसीडर किया है, एक Rutherford model of atom consider किया है हाइड्रोजन एटम का, जिसमें पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस है जिसके अराउंड एक सर्कुलर ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन है, और फिक्स्ड सर्कुलर ऑर्बिट है जो केस आया बोर का, ठीक है। बोर ने रदरफोर्ड का कंसीडर किया और उसमें ऑर्बिट को फिक्स किया, जो स्टेशनरी ऑर्बिट है जिसकी रेडियस ओनली उसकी फिक्स मानी आर, ठीक है। तो अब फोर्स ऑफ इंटरेक्शन कितनी होगी, Fe की value, force of interaction Coulomb's law force क्या होता है, चार्ज का मैग्नीट्यूड, दोनों चार्जेस का मैग्नीट्यूड का मल्टीप्लाई 1/4 पाई एप्सिलॉन not होता है, ये कांस्टेंट, इसको हम के भी कहते हैं कई बार। तो चार्ज एक है ई, दोनों का चार्ज मैग्नीट्यूड है ई स्क्वायर लिख देंगे, डिवाइडेड बाय में डिस्टेंस, दोनों के बीच में डिस्टेंस are है यानी कि आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये इन दोनों चार्जेस के बीच में फोर्स आ गई, फोर्स ऑफ इंटरेक्शन, और जो कि अट्रैक्टिव है, ठीक। तो अब इस फोर्स, अब देखिए इसके अंदर क्या लग रहा है, एक तो कि ये जो फोर्स है ये इस चार्ज को सेंट्रीपिटल फोर्स से बैलेंस करेगी। चार्ज सर्कुलर मोशन के ऊपर है तो इसमें सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगी, और इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन है तो वो एक कूलम फोर्स इसका हो गया। तो <clears throat> कूलम फोर्सेस का और सेंट्रीपिटल का फोर्स दोनों आपस के अंदर बैलेंस होगा, तो वो किसके इक्वल आएगा? कूलम सेंट्रीपिटल फोर्स किसके इक्वल होता है? M v square divided by में आर। एम अगर उसका मास है, we velocity से मूव कर रहा है और आर उसकी रेडियस है। तो यहां से अगर हम mv square की वैल्यू निकालें, mv square की वैल्यू, तो वो किसके इक्वल आएगी? आर से आर यहाँ कैंसिल हो गया तो एक आर बच गया इधर, तो mv square की वैल्यू इतनी आ गई, ठीक है। और अभी हमने जो एक केस स्टडी किया था बोर फर्स्ट पोस्टुलेट, जिसके अंदर हमने कहा कि जो उसकी एंगुलर मोमेंटम होती है mvr, angular momentum होती है, ये इंटीग्रल मल्टीपल होती है h/2 पाई के, ये क्या था। तो यहां से अगर हम वेलोसिटी v की वैल्यू निकालें तो mr इस साइड डिवाइड में आ जाएगा, तो यहां पे हम लिख सकते हैं m into are. और अगर इस वेलोसिटी की वैल्यू हम इस इक्वेशन में पुट करें तो क्या ओनली किसके अंदर रेडियस की वैल्यू फिर कैलकुलेट कर देंगे। तो हम ये वेलोसिटी v की वैल्यू पुट करते हैं, Fe किसके इक्वल आएगा? 1/4 pi epsilon naught e square by r is equal to m v square n square h square by 4 pi square m square r square, ठीक है। एक आर से एक आर कैंसिल हो गया, लिख सकते हैं इतनी। अब यहां से क्या निकालेंगे हम? आर की वैल्यू, are किसके इक्वल आएगा? आर इस साइड ले जाते हैं और बाकी ये क्वांटिटी इस साइड ले आते हैं, तो is equal to किसके इक्वल आया? M into n square h square multiply by में 4 पाई एप्सिलॉन not, ठीक है। ये इस साइड चला गया और ये साइड आया ना m n square h square multiply 4 pi epsilon naught divided by में 4 पाई स्क्वायर m square, r इस साइड आ गया और ई स्क्वायर, are की वैल्यू इतनी आ गई m n square h square multiply 4 pi epsilon naught divided by में 4 pi square m square e square, ठीक है। अब इस क्वांटिटी की हेल्प से हम निकालेंगे R1, जो फर्स्ट ऑर्बिट की रेडियस है। अगर n की वैल्यू 1 है तो फर्स्ट ऑर्बिट की वैल्यू कितनी आएगी? Is equal to m h square, n की वैल्यू 1 पुट कर दी और multiply by 4 pi epsilon naught divided by में 4 pi square m square e square. तो इस इक्वेशन की हेल्प से हम R1 calculate कर सकते हैं। मास हमें पता है, प्लैंक्स कांस्टेंट हमें पता है, 4 पाई एप्सिलॉन not की वैल्यू पता है, 4 पाई स्क्वायर की पता है, मास पता है, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज पता है। तो अब एक बार देखते हैं मास कितना होगा। एक मास से एक मास कैंसिल कर देते हैं, ठीक है। प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है? 6.624 मल्टीप्लाई 10⁻³৪। 4 पाई एप्सिलॉन not की वैल्यू 1/4 पाई एप्सिलॉन not की वैल्यू होती है 9 × 10⁹, वो इसके डिनोमिनेटर में आ जाएगी। पाई 3.14। मास होता है इलेक्ट्रॉन का 9 × 10⁻³¹ kg और इलेक्ट्रॉनिक चार्ज 1.6 × 10⁻³¹, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक, ओ सॉरी माइनस का 19, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज होता है 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम और मास होता है इलेक्ट्रॉन का वो 9 × 10⁻³¹ kg, ठीक है। तो इस फॉर्मूले की हेल्प से हम कैलकुलेट करेंगे तो आपकी R1 की वैल्यू आएगी वो लगभग आएगी 0.51 शायद आर्मस्ट्रॉन्ग, हाँ 0.151 है या फिर 53 है, कैलकुलेशन करोगे तो लगभग आपकी इतनी आएगी 0.53 एंगस्ट्रॉम के करीब आएगी फर्स्ट ऑर्बिट की रेडियस। इसी तरह आप सेकंड ऑर्बिट की रेडियस निकाल सकते हो HYDROJEN Atom की, तो रेडियस कैलकुलेट कर सकते हो आप इस फॉर्मूले की हेल्प से। तो ये रेडियस का फॉर्मूला हमने ड्राइव कर लिया। सेकंड पर पोर्शन है भी, उसके अंदर एनर्जी कितनी होगी उस इलेक्ट्रॉन की, ऑर्बिट के अंदर एनर्जी कितनी होगी वो कैलकुलेट करते हैं। अब हम इस डेरिवेशन का सेकंड पार्ट, जिसके अंदर एनर्जी कैलकुलेट करेंगे इलेक्ट्रॉन की किसी ऑर्बिट के अंदर, nth orbit होगा जिसके अंदर हम उसकी एनर्जी कैलकुलेट करेंगे इलेक्ट्रॉन की। तो एनर्जी किसके इक्वल होती है, kinetic energy plus potential energy, total energy होगी इलेक्ट्रॉन की। Kinetic energy E is equal to E kinetic energy किसके इक्वल होगी, 1/2 mv square के इक्वल होती है इलेक्ट्रॉन की, यही होगी काइनेटिक एनर्जी। अभी हमने जो कूलम फोर्स था उसको सेंट्रीपिटल फोर्स से बैलेंस किया था, दोनों को इक्वल रखे, वहां से mv square की वैल्यू निकाली थी, किसके इक्वल थी, mv square. आपको ध्यान में हो तो ई स्क्वायर बाय में 4 पाई एप्सिलॉन not are के इक्वल थी। इसकी वैल्यू अगर हम इस इक्वेशन में पुट करें तो किसके इक्वल आएगा, 1/2 mv square की value 1/4 pi epsilon naught E square divided by में आर, कितनी आ गई। अब पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, ई पोटेंशियल, पोटेंशियल एनर्जी आपको निकालनी आती है, दो चार्जेस के बीच में पोटेंशियल एनर्जी कितनी होती है, उन दोनों चार्जेस का प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय में 4 पाई एप्सिलॉन not और वो डिस्टेंस आएगी। ओनली डिस्टेंस का स्क्वायर नहीं आएगा, इनवर्स नहीं होता, उस स्क्वायर नहीं होता, बट ओनली सिंपल डिस्टेंस होती है। यानी कि अगर चार्ज दो चार्जेस हैं ई और माइनस ई, इन दोनों का प्रोडक्ट, और ये कांस्टेंट होता है 1/4 पाई एप्सिलॉन not और इनके बीच की डिस्टेंस are, ठीक है। तो हम यहां से ई पोटेंशियल किसके इक्वल आ गया, माइनस का ई स्क्वायर, माइनस का ई स्क्वायर। अब ये क्वांटिटी टोटल ई किसके इक्वल आएगा, ई काइनेटिक प्लस में ई पोटेंशियल के इक्वल, दोनों का ऐड करेंगे तो किसके इक्वल आएगा, 1/8 pi epsilon naught E square by R minus में ई स्क्वायर डिवाइडेड बाय में 4 पाई एप्सिलॉन not are, ठीक है। तो यहां से ई की वैल्यू आई आपकी, वो आई 8 पाई एप्सिलॉन not are. अगर आपने एलसीएम लिया, ऊपर ई स्क्वायर माइनस में 2 ई स्क्वायर, तो ये बच गया माइनस का ई स्क्वायर डिवाइडेड बाय में 8 पाई एप्सिलॉन not are. और आर अभी हमने निकाला, are is equal to किसके इक्वल था, m square h square 4 pi epsilon naught divided by में किसके इक्वल था, यहाँ पे 4 पाई स्क्वायर m e square के इक्वल था, ठीक है। तो इसकी वैल्यू अगर यहाँ पे पुट करें इस इक्वेशन के अंदर तो किसके इक्वल आएगा, माइनस का ई स्क्वायर डिवाइडेड बाय में 8 पाई एप्सिलॉन not are की वैल्यू, इसका इनवर्स हो जाएगा यानी कि 4 pi square m E square divided by में 4 पाई एप्सिलॉन not n square h square, ठीक है। तो यहां से देखिए E की जो वैल्यू है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है E square के, E is energy inversely proportional to n square, और रेडियस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है n square के, directly proportional to n square. ये दोनों क्वांटिटीज बहुत इंपॉर्टेंट क्वांटिटीज है। एनर्जी है वो प्रिंसिपल क्वांटम के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है और रेडियस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एन स्क्वायर के, ठीक है। तो हम यहां से क्या कह सकते हैं कि जो एक तो हाइड्रोजन एटम की इलेक्ट्रॉन की एनर्जी होती है वो नेगेटिव होती है, दूसरी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है एन स्क्वायर के। अगर आप किसी भी nth की निकालना चाहो, E1 की निकालना चाहो तो n की वैल्यू 1 पुट कीजिए और पूरे इसके अंदर सारे एक कॉन्स्टेंट्स हैं, वैल्यू पुट करके हम E1 निकाल सकते हैं, E2 निकाल सकते हैं। तो अलग अलग ऑर्बिट्स की एनर्जी हम अगर किसी अलग अलग ऑर्बिट्स के अंदर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा तो उसकी हम एनर्जी है वो कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है, इस फॉर्मूले की हेल्प से। और ये दो टर्म्स लर्न कर लेना, is directly proportional to 1 by n square, r is directly proportional to n square. अगर आपको ये फॉर्मूला आता है n square h square 4 pi epsilon naught divided by में 4 पाई स्क्वायर m e square, और एक एनर्जी का, एनर्जी को आप यहां से कैलकुलेट करोगे तो किसके इक्वल आएगा, तो देखिए 4 पाई से 4 पाई कैंसिल, ठीक है, 4 पाई स्क्वायर है ना, हाँ, तो एक पाई बचेगा यहाँ पे, और यहाँ से एक ये पाई भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, पाई स्क्वायर कैंसिल और m बचेगा और एप्सिलॉन not का स्क्वायर हो जाएगा और एन स्क्वायर होगा और एच स्क्वायर होगा और एम ई ई का 4 हो जाएगा, ठीक है, एम ई की 4 डिवाइडेड बाय में 8 epsilon naught square n square h square, इतनी क्वांटिटी बचेगी। E is equal to negative of E की 4 m divided by में 8 epsilon naught square n square h square, शायद यही बचेगा, एक बार आप और देख लेना यही है या कुछ और है, ठीक है। तो ये एनर्जी आ गई। अब कैलकुलेट करते हैं कि अगर वो इलेक्ट्रॉन किसी हायर एनर्जी स्टेट से लोअर एनर्जी स्टेट के अंदर ट्रांजिशन करता है तो कितनी फ्रीक्वेंसी की, कितने वेव नंबर की वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो एमिट करेगा। Now we shall calculate the frequency and wave number of electromagnetic radiation emitted when any electron makes transition between higher orbit to lower orbit. Okay, that is, अगर कोई इलेक्ट्रॉन जिसकी कोई मान लेते हैं N2 orbit के अंदर है, N2 number orbit से वो अगर N1 orbit के अंदर ट्रांजिशन करता है, इस ऑर्बिट से इस ऑर्बिट के अंदर अगर इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन कर रहा है, ठीक है, तो इसकी एनर्जी मान लेते हैं हम E2 और इसकी एनर्जी मान लेते हैं हम E1। ये दोनों क्या है, एनर्जी है दोनों लेवल्स की। तो इनके बीच की एनर्जी किसके इक्वल होगी, इनके बीच की एनर्जी होगी E2 minus में E1 ठीक है। और अभी हमने निकाली किसी भी nth level की एनर्जी, तो वो किसके इक्वल थी, E n is equal to minus m E 4 divided by में 8 epsilon naught square n square h square. यही था अभी अभी जो हमने कैलकुलेट किया। अब इसके अंदर अगर हम निकालें E2 की वैल्यू, सेकंड ऑर्बिट के लिए E2 की वैल्यू होगी minus m E 4 divided by में 8 epsilon naught square n, n किसका क्या आ जाएगा, n2 orbit है, n2 square h square. और E1 की वैल्यू होगी वो होगी माइनस m E की 4 डिवाइडेड बाय में 8 epsilon naught square n1 square h square, ठीक है। तो अब हमने निकाली थी कि अगर कोई भी ट्रांजिशन हो रही है high orbit to lower orbit, जो थर्ड पोस्टुलेट था बोर का, तो उसके अंदर अगर higher orbit to lower orbit अगर ट्रांजिशन हो रही है इलेक्ट्रॉन की, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एमिट होगी। उसकी Frequency किसके इक्वल होगी, ओ सॉरी उसकी एनर्जी किसके इक्वल होगी, h nu energy की, h nu की वो उन दोनों के बीच का जो गैप है, उन लेवल्स की एनर्जी का गैप है, उसके इक्वल होगी। यानी कि E2 minus E1 है, इतनी एनर्जी की हमारे पास एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो एमिट होगी जब वो E2 energy level से E1 energy level के अंदर ट्रांजिशन करेगा इलेक्ट्रॉन। तो हम E2 minus E1 की वैल्यू निकाल सकते हैं यहाँ से, E2 minus E1 is equal to h nu होगा, यही था थर्ड पोस्टुलेट। और ये किसके इक्वल आएगा, माइनस का m E 4 divided by में 8 epsilon naught square n2 square h square, और प्लस में हो जाएगा m E की 4 डिवाइडेड बाय में 8 epsilon naught square n1 square h square. तो यहां से अगर हम बाकी क्वांटिटी कॉमन निकल रही है N2 और N1 को छोड़ के, तो हम निकाल सकते हैं h nu की value, h nu is equal to 1 by, देखिए ये कॉमन आ रहा है नेगेटिव, नेगेटिव कॉमन लेते हैं हम। अगर नेगेटिव कॉमन आएगा तो किसके इक्वल आएगा, नेगेटिव नहीं पॉजिटिव लेते हैं, चलो तो पॉजिटिव लेंगे तो m E की 4 डिवाइडेड बाय में 8 epsilon naught square h square, इतनी क्वांटिटी कॉमन आ गई। तो इसके डिवाइड मल्टीप्लाई में बचा 1 बाई n1 का स्क्वायर और नेगेटिव है 1 बाई n2 का स्क्वायर, m E की 4 8 epsilon naught square h square, m E की 4 8 epsilon naught square h square, इतनी क्वांटिटी कॉमन आ गई, बाकी हमने इसके मल्टीप्लाई में लिख दिया। और इस h को अगर हम इस साइड लेके आए तो यहाँ पे h का क्यूब हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, Frequency होगी उस रेडिएशन की, उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की जब इलेक्ट्रॉन E2 energy level से E1 energy level के अंदर ट्रांजिशन कर रहा है, ठीक है। इसी टाइप से अगर हम वेव नंबर निकालना चाहें तो Frequency किसके इक्वल होती है, c by lambda के, ठीक है। तो c को अगर हम इस साइड ले आए, इधर 1 बचेगा, इस साइड c आ गया, और 1 बाय लैम्डा किसके इक्वल होता है, न्यू बार वेव नंबर के इक्वल होता है। तो ये वेव नंबर आ गया, तो wave number is equal to R 1 by n1 square minus 1 by n2 square के इक्वल होता है। और जो r की वैल्यू है, r is equal to m E की 4 डिवाइडेड बाय में 8 epsilon naught square h cube c, इसके इक्वल होती है। इसे कहते हैं रीडबर्ग कांस्टेंट, रीडबर्ग कांस्टेंट for hydrogen atom, और इसकी एक वैल्यू होती है इस कांस्टेंट की, वो होती है 1.0974 multiply 10 raised to power 7 per metre is equal to R की वैल्यू, ठीक है। R is equal to 1.0974 into 10 power 7 per metre Rydberg constant for hydrogen atom. तो वेव नंबर की वैल्यू आ गई R multiply में 1 by n1 square minus 1 by n2 square, और Frequency आया था यहां से, Frequency किसके इक्वल आया था, nu is equal to C हट जाएगा यहां से, ठीक है, इतना Frequency आया था, बाकी सारा सेम है। तो ये हो गया एनर्जी और Frequency और वेव नंबर और साथ में Radius ऑर्बिट की किसी भी HYDROJEN Atom के लिए, ओनली हाइड्रोजन का केस हमने कंसीडर किया था, ठीक है। तो ये Bohr's theory of hydrogen atom हो गया कंप्लीट आर्टिकल। अब हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक होगा नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, वो हम स्टडी करेंगे spectrum of hydrogen atom, line spectrum, किस तरह से लाइन स्पेक्ट्रम शो होता है HYDROJEN Atom का, और उसके अंदर अलग अलग सीरीज है, Lyman, Paschen, Brackett, Balmer, Pfund, तो वो सारी हम सीरीज है वो भी स्टडी करेंगे, ठीक है, उस स्पेक्ट्रम की। तो आज के लिए बस इतना ही। अब नेक्स्ट जो वीडियो आएगी, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन है वो मिल जाए जैसे ही नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो। तो IIT JAM 2020 का बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल Bohr's atomic theory हमारा कंप्लीट हुआ, और इसके साथ हम अगला नेक्स्ट आर्टिकल है स्पेक्ट्रम ऑफ HYDROJEN Atom, वो स्टडी करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.